आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है निम्नलिखित की सीमा निकालो। दिया हुआ है लिमिट टी अग्रसर है एक की ओर टी की घात सात माइनस दो गुने टी की घात पाँच प्लस एक बटा में दिया हुआ है टी की घात तीन माइनस तीन गुने टी का वर्ग प्लस दो। चलिए दोस्तों इस प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पे लिख लेंगे लिमिट टी अग्रसर है एक की ओर, यहाँ से हमारे पास आ जाएगा टी की घात सात माइनस दो गुने टी की घात पाँच प्लस एक, इसके बटा में आ जाएगा t की घात तीन माइनस तीन गुने टी का वर्ग प्लस दो। अब दोस्तों जब हम इसमें सीमा का मान रखेंगे तो देख सकते हैं एक की घात सात ये आ जाएगा एक के बराबर, यहाँ से देख सकते हैं आ जाएगा माइनस, जब t के जगह पे एक रखेंगे तो ये आ जाएगा दो गुने एक की घात पाँच, जिसे हम दो के बराबर लिख सकते हैं, और यहाँ से आ जाएगा प्लस में एक। ठीक इसी प्रकार इसके बटा में देख सकते हैं t के जगह पे एक रखेंगे तो ये आ जाएगा एक के बराबर माइनस, यहाँ से आ जाएगा तीन गुने एक की घात दो, जिसे हम लिख लेंगे तीन के बराबर, और यहाँ से आ जाएगा प्लस में दो। तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं एक प्लस एक ये आ जाएगा दो के बराबर और इसमें से दो घट जाएगा, बटा में यहाँ से एक प्लस दो ये आ जाएगा तीन के बराबर और इसमें से तीन घट जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा शून्य बटा शून्य के बराबर। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि इसका सीमा शून्य बटा शून्य के रूप का है, और हम जानते हैं कि यदि हमें दिया हुआ होता है लिमिट x अग्रसर होता है ए की ओर, फलन हमारे पास होता है एफ एक्स बटा जी एक्स, ठीक है। और दोस्तों यदि इस सीमा का रूप शून्य बटा शून्य के रूप का होता है तो दोस्तों इसे हल करने के लिए हम क्या करते हैं, हम एल हॉपिटल्स नियम का उपयोग करते हैं, ठीक है। एल हॉपिटल्स नियम से हम लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लिख लेंगे एल हॉपिटल नियम से हम क्या करते हैं, हम दोस्तों दोनों फलन का अलग अलग अवकलन कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाता है लिमिट x अग्रसर है ए की ओर, यहाँ से आ जाता है एफ डैश एक्स और बटा में यहाँ से आ जाता है जी डैश एक्स, ठीक है। फिर से हम सीमा का मान रखते हैं और यदि फिर से हमें सीमा शून्य बटा शून्य के रूप का आता है तो फिर से दोस्तों हम इसका अलग अलग अवकलन करते चले जाते हैं जब तक कि इसका सीमा शून्य बटा शून्य के रूप का हो। तो दोस्तों इस सीमा का मान निकालने के लिए हम एल हॉपिटल्स नियम का उपयोग करेंगे। यहाँ पे हम लिख लेंगे एल हॉपिटल्स नियम से, देख सकते हैं हम लिख लेंगे लिमिट, यहाँ पे आ जाएगा t अग्रसर है एक की ओर, देख सकते हैं सबसे पहले हम इसका अवकलन करेंगे तो t की घात सात का अवकलन आ जाएगा सात गुना t की घात छह के बराबर माइनस दो गुने t की घात पांच का अवकलन आ जाएगा दस गुने t की घात चार के बराबर, और दोस्तों एक अचर है तो इसका अवकलन शून्य के बराबर आ जाएगा, बटा में देख सकते हैं t की घात तीन का अवकलन आ जाएगा तीन गुने t का वर्ग माइनस तीन गुने t के वर्ग का अवकलन आ जाएगा छह गुना t के बराबर। अब दोस्तों इसमें जब हम सीमा का मान रखेंगे तो देख सकते हैं यहाँ से हमारे पास आ जाएगा सात गुना टी के जगह पे आ जाएगा एक तो यहाँ पे एक की घात छः आ जाएगा, माइनस यहाँ से आ जाएगा दस गुना टी के जगह पे एक रख देंगे तो यहाँ पे एक की घात चार आ जाएगा, बटा में देख सकते हैं यहाँ से आ जाएगा तीन गुना ए, टी के जगह पे एक रख लेंगे तो यहाँ पे एक का वर्ग आ जाएगा, माइनस यहाँ से आ जाएगा छह गुना एक। देख सकते हैं दोस्तों, एक की घात छह एक के बराबर होगा, सात का गुना करेंगे तो यह आ जाएगा सात के बराबर, माइनस यहाँ से हमारे पास आ जाएगा दस गुना एक की घात चार दस के बराबर, बटा में यहाँ से आ जाएगा तीन गुना एक की घात दो तीन के बराबर, माइनस छह गुना एक यह आ जाएगा छह के बराबर। तो यहाँ से सात माइनस दस यह आ जाएगा माइनस तीन और बटा में तीन माइनस छह यह आ जाएगा माइनस तीन के बराबर। तो माइनस से माइनस कट जाएगा, तीन से तीन एक बार में कटेगा तो हमारे पास इस सीमा का मान आ जाएगा एक। तो यह हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको इस प्रश्न का हल समझ में आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।